हे एलो स्टुडेंट्स इस वीडियो में हम बात करेंगे ICAI के एक मोस्ट इंपोर्टेंट अनॉसमेंट जो हर CA Foundation, Inter और Final तीनो स्टुडेंट्स के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है नाव फर्स्ट पॉल अपडेट बता हूँ उससे पहले आप सभी से छोड़ा से रिक्वेस्ट करूँगा अगर आप सभी यूटूब चैनल नहीं हो तो प्लीज चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड जो साइड में बेले करनो बटन से प्रेस कर देना सब्सक्राइब यहां पर सिंपल सा इसका मतलब है आपने ओल्ड स्किन का स्टूडेंट हो सीए फांडेशन का और आप कनवर्जन करके निव स्किम में आ गए हो तो आपके माइन में डावट है कितने दिन का रहेगा कितने टाइम पिरेट का रहेगा तो यहां पर एक ट्लियरले मैंशन क्या गया है उपने उपने एक दिऊ-इटे तो यहाँ पर अगर आप old scheme का student हो, IPCC वाला हो या फिर CA intermediate old students हो और आप conversion करके new scheme में आ रहे हो तो यहाँ पर आपके registration के validity बढ़ जाएगी 5 साल तक और फ्रॉम देट ओप conversion जिस दिन से आप conversion कर रहे हैं उस दिन के date से लेके 5 साल तक के आपके validity बढ़ जाएगी registration की मतलब अब 10 attempt दे पाएंगे CA enter का और यहाँ पर question number 4 students के mind में आता है I have a registered for final course under the old scheme same doubts आ रहे हैं कि सर में old scheme का student हो CA final का और अब मैं conversion कर लिया हूँ नीज स्किम में conversion करने के बाद मेरे जो registration होगा उसकी validity कितनी रहेगी कितने time period तक तो यहाँ पर clearly mentioned यह ICI ने उसका अंसर दिया है after the conversion to the new scheme of education and training your final course validity will be for 10 years from the date of conversion अगर आप CA final student हो old scheme का student हो आपने conversion करके new scheme में आ रहे हो तो आपका registration का जो validity होगा 10 years तक बढ़ जाएगा और कपसे जीज दिन से आपने conversion क्या उस दिन से मतलब 10 years तक आपका registration का date बढ़ जाएगा registration validity बढ़ जाएगी तो 10 साल में आप base attempt दे पाएंगे CA final का hopefully आपको समझा update in case आपके माइन में फिर भी कोई doubt आता हो comment section में comment करना इस पीडियोप को मैं गुरोन ओले telegram channel पे share कर दूँगा तो आप विजिट करके आप प्लीज इस पीडियोप को download कर लेना और एक बार go through कर लेना उसके बाद भी आपके माइन में कोई doubt रह जाए तो comment section में comment करना thank you students again एक request करूँगा अगर आप सब YouTube channel पने हो तो please channel को like, subscribe एंड जो साइड में bell icon वाला button तो प्रेस कर देना